Hello friends, welcome to my YouTube channel Shubham Mishra. दोस्तों आज बात करते हैं पाकिस्तान और जिम्बाब्वे के बीच जो कल पहला वनडे मैच खेला गया रावलपिंडी में, और हमें एक और शानदार मैच देखने को मिला कल, और जिसमें हमें उम्मीद थी कि पाकिस्तान वो मैच आसानी के साथ जीत जाएगा, पर हुआ उसके उल्टा और बड़ी मुश्किल से जो है वो पाकिस्तान ये इस मैच को जीतने में कामयाब रहा। एक समय तो लग रहा था कि जिम्बाब्वे जो है वो उलटफेर कर सकता है और पाकिस्तान को हरा सकता है। जिस तरीके से ब्रेंडन टेलर और वेस्ले जो पार्टनरशिप कर रहे थे उस टाइम पे मुझे लग रहा था कि अगर ये दोनों जो है वो अगर आखिरी तक खेल जाते हैं तो आसानी के साथ जिम्बाब्वे जीत जाएगा। पर जो वीकर टीम्स होती हैं, जो लोअर रैंक टीम्स होती हैं, उनके साथ यही प्रॉब्लम होती है कि एक्सपीरियंस जो है वो आड़े आ जाता है। और यही पे एक बार हमको दिखा कि एक बार ब्रेंडन टेलर आउट हुए तो फिर उसके बाद नीचे कोई भी ऐसा एक्सपीरियंस बैट्समैन नहीं था जो कि फिनिशिंग आर्ट जानता हूँ मैच को ख़त्म करने की, और वहीं पर जो है पाकिस्तान ने अपना शिकंजा कसा और आखिरी में शानदार बॉलिंग करी शाहीन अफरीदी और वहाब रियाज ने। शाहीन अफरीदी की बात करें तो एक उभरता हुआ सितारा पाकिस्तान का, और अब हमें पता चल रहा है धीमे धीमे कि क्यों पाकिस्तान में इतना ज़्यादा हाईली रेट करते हैं शाहीन अफरीदी को, और ये फ्यूचर स्टार जो है वो पाकिस्तान का तैयार हो रहा है। जिस तरीके से बॉलिंग करी, इन स्विंगर डाली और जिस तरीके से यॉर्कर भी डाली, शाहीन अफरीदी एक बहुत बड़ा जो है वो एसेट साबित हो सकता है पाकिस्तान के लिए फ्यूचर में। जिम्बाब्वे की बात करें तो ब्रेंडन टेलर ने शानदार शतक जड़ा और अपने एक्सपीरियंस का जो है वो पूरा नमूना पेश किया और एक अपनी क्लास दिखाई कि क्यों जिम्बाब्वे में जो है वो एक बेस्ट बैट्समैन माने जाते हैं। हालांकि बहुत से जो है वो एक्सपर्ट्स ब्रेंडन टेलर को टीम में लेने के लिए भी खिलाफ थे और कह रहे थे कि उन्हें टीम में नहीं होना चाहिए, पर मेरा मानना है कि ब्रेंडन टेलर जो है वो जिम्बाब्वे की बैटिंग को एक मजबूती प्रदान करते हैं और जिस तरीके के वो बैट्समैन हैं पूरी क्लास खेलते हैं, और अगर जिम्बाब्वे में ये ना होते, इस टीम में ना होते, किसी और टीम में होते, तो मुझे पक्का यकीन है कि वो कोई भी मेन स्ट्रीम टीम जैसे कि इंग्लैंड हो गई या साउथ अफ्रीका में अगर खेलते होते तो वो उस टीम में भी होते, ऐसी क्लास है उनकी। लेकिन अगर पाकिस्तान की बैटिंग की बात करी जाए तो बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंटिंग थी, क्योंकि तो जो उन्होंने बैटिंग पहले बैटिंग करने का फैसला किया था टॉस जीतने के बाद, लेकिन जिस तरीके से उनकी इंटेंट थी लग नहीं रहा था कि वो रन बनाने को देख रहे हैं। पावर प्ले में भी उन्होंने शॉट्स ज़रूर लगाए, चालीस के आसपास रन बनाए, लेकिन डॉट बॉल्स बहुत ज़्यादा खेली थी। करीब पावर प्ले में भी उन्होंने तीस के करीब डॉट बॉल्स खेल ली थी। तो शुरुआत में वनडे क्रिकेट में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है कि आप सिंगल्स चलाते रहें, क्योंकि मोमेंटम जो है वो सिंगल से ही मिलता है, आपको हर बॉल पे बाउंड्री नहीं मिलेगी, इसलिए वनडे में ज़रूरत होती है कि आपको सिंगल्स लगातार लेने होते हैं, पर ये चीज़ पाकिस्तान से बिल्कुल भी नहीं देखने को नहीं मिली, तो ये काफ़ी डिसअपॉइंटिंग था। और फिर उसके बाद जिस तरीके से उन्होंने गेंदबाजी करी जिम्बाब्वे जैसे ही टीम के खिलाफ, तो वो भी थोड़ा सा डिसअपॉइंटिंग लगा देखने में, क्योंकि अगर आप नए प्लेयर्स को ट्राई कर रहे होते जैसे कि अब्दुल्ला शफीक हो गए या फिर हैदर अली हो गए या फिर आपके लेग स्पिनर उस्मान कादिर, और तब आपकी टीम का परफॉर्मेंस ऐसा होता, तब मैं ये कह सकता था कि हाँ पाकिस्तान ने अपने यंग प्लेयर्स को ट्राई किया तो ऐसी परफॉर्मेंस हुई। पर आप सारी अपनी मेन टीम खिला रहे हो, एक्सपीरियंस प्लेयर्स के साथ खेल रहे हो, उसके बावजूद भी ऐसी परफॉर्मेंस जो है वो अनएक्सेप्टेबल है। तो अगले मैच में पाकिस्तान को ये चीज़ ध्यान देनी होगी और अपने जो है वो परफॉर्मेंस में बेहतरी लानी होगी, क्योंकि आप अपनी ए टीम के साथ खेल रहे हो, जिम्बाब्वे आपसे काफ़ी लोअर रैंक टीम है, तो आपको उसी हिसाब से परफॉर्मेंस करनी होगी। आप बताओ दोस्तों कि आपको कल के मैच के बारे में कैसा लगा, और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करिएगा इंटरेस्टिंग क्रिकेटिंग वीडियोस और अपडेट्स लगातार पाने के लिए। Thanks for watching.